प्रशान दवन्देगो होती है वो भी काफी important है तो ये जो ग्रुप है ये based है US में इन पर काफी बार इंडिया में criticism हो चुका है इस बात को लेकर के भारत में ये हमारे festivals को लेकर काफी आलोशना करते हैं वेरा सेम टाइप की आलोशना ये लोग Spanish festivals, American festivals, European festivals को लेकर नहीं करते खेर अभी हाली में हमती हजीब सा केस हुआ अचानक से पीटा ने अमुल को ये कहा कि आप लोग अब जो dairy milk है ये produce करना कम कर दो जो vegan milk है ये ज़रा produce करो यहाँ पर आप देहोगे ये हिंदुस्तान टाइम्स का आडिकल है response to market changes पीटा ने इंडिया की company अमुल को ये कहा कि अब vegan milk बनाओ यहाँ पर dairy milk का time up खतम हो रहा है इसके response में RS OD साब जो आज के समय काम कर रहे हैं as managing director of अमुल इन्होंने बहुत ही एक अच्छा जवाब दिया इन्होंने आपर ये कहा कि फिर किसानों का क्या होगा 10 करोड किसान है आज के समय भारत में जो जुड़े है dairy industry से अब ये किसान जो हैंन में से काफी सारे किसान बहुत पूर हैं इनके पास जमीन भी नहीं है अपनी के dairy farming के लाबा कुछ और कर दे तो इनकाम क्या करेंगे 10 करोड लोगों को रोजगार कहां से आप दोगे फिर एक इशू ये भी है कि आप अगर dairy milk को त्याग देते हो और कहते हो मुझे वस वीगन मिल्क का प्रड्यूस करना है तो वीगन मिल्क की कौश जादा होती है वीगन मिल्क आपको एक लीटर काफी जगा असी से लेकर 100 रुपे के आसपास का भी पढ़ सकता है विराज जो dairy milk है उसे काफी सस्ता है तो ये बहुत ही relevant question है जो आरे सोडी साब ने उठा है अब यहाँ पे आप basic question ये पुछोगे मुझसे वीगन मिल्क होता क्या है और dairy milk से different कैसे और पीटा यहाँ पर क्यों कह रहा है कि जो dairy milk है basically गाय का दूझ जो भी हम पीते हैं इसमें खराबी क्या है ना first of all वीगन मिल्क को ना काफी बार plant based milk भी कहते है वीगन मिल्क हो सकता है कि आपने life में एक दो बार try भी किया हो soy milk आपने हो सकता है कभी try किया हो आपने देखा होगा आज के समय मार्केट में chocolate, strawberry और various or flavor के soy milk के containers आते हैं यह milk obviously बनता है soy bean से फिर है almond milk यह obviously बनता है almond से बहुत ही simple process होता है इसमें करते हैं almond milk में बादामों को पहले भिगो देते हैं जब बादाम कुछ तक expand करते हैं उसके जो आपके पास यहाँ पे एक liquid बजगया उसको यह कहते हैं यह है almond milk सुवाद इसका कहीं से भी दूर दूर से भी आपको dairy milk जैसा नहीं मिलेगा मगर कहा जाता है कुछ studies में US में कहा जाता है कि यह dairy milk से ज़्यादा healthy है खेर vegan milk की की कई variety है ठीक है almond milk भी होता है soy milk भी होता है coconut milk को भी यह कहते है vegan milk है यह और जरातार जो यह milk है यह आपको आशा रिखेगा दुनिया में कई देश है जहाँ पे extensively यह लोग vegan milk को use भी करते हैं for example यहाँ पे आप देखोगे जपान में इस टाइप का जो यह rice milk है लोग पसंद करते है एक type की delicacy भी है मगर घूम फिर के है पर प्रॉलम हाती है कि vegan milk होता है महेंगा एक lower middle class का आदमी vegan milk कैसे afford करेगा obviously बाता है बदाम के रेड़ आप सबको पता है क्या है अब बदाम से आप दूर बनाओगे तो बहुत महेंगा होगा वो तो dairy milk से it is much more expensive और फिर यह issue भी है कि vegan milk को जब आपको produce करना है तो रोजगा पर इता जनरेट होता नहीं है क्योंकि सारा काम जो इसका यह होता है factories में तो आप किसानों का जो रोजगार है यह खतम कर देते हैं तो यह बहुत बड़े दो question है और इस वज़े से कभी भी आप देखोगे भारत पे at least आने वाले 10-20 साल में हम लोग dairy industry को खतम करके vegan milk को promote न कि देखो cow milk unhealthy है अब मुझे यह नहीं पता यह क्यों कहते हैं unhealthy है मैंने की एक गो research papers को study किया देखा क्या यह क्या रहे हैं मुझे unhealthy होने का तो समझ नहीं आया इंडिया में आप अगर देखो तो हम हजारों सालों से milk को use कर रहे हैं as a source of nutrition हमारे यहां खाडों में आप अगर पीटा यह कह रहा है कि cow milk unhealthy होता है चलो यह एक बार को इसको ignore कर लेते हैं फिर यह दूसरी बात कहते हैं कि यह cruel है cow milk अगर आप पीते हो तो यह cruel है यह अपनी website में देते हैं इसका answer यह लोग कहते हैं कि देखो आज के समय time चल रहा है industrial farming का बहुत ही बड़े scale पर आपको cow milk produce करना होता है तो यह लोग कहते हैं कि दुनिया भर में आज के समय injection दिये जाते हैं cows को steroid के forcefully उनको जादा milk produce करवाया जाता है इंडिया में कुछ cases दिखे हैं हमने देखा है कि over the years कई जगा मैं यह नहीं कहूंगा बड़ी कंपनियों में मगर कई local जो यहाँ पर milk producers हैं यह काफी बार steroid का use करते हैं cow को जादा milk produce करवाने के लिए मगर क्या यह all over India हो रहा है हर जगा हो रहा है यह कहना थोड़ा सा मुश्किल होगा मगर य human consumption के लिए नहीं है तो इसको लेकर इन्होंने बहुत सारा literature publish कर रखा है कई इनके आपको articles मिलेंगे इनकी website पे तो घूम फिर के यह लोग कह रहे हैं कि गाय का दूद पीने का time बंद हो गया है अब बस यह almond milk rice milk और coconut milk वगरा है यह सब पिना चाहिए और इस सब के लावा द पेंडेमिक को भी इससे एक तरीके से लिंक किया है हरा की अब तो अब मुख्यतारा में यह बात चल रही है कि COVID-19 पेंडेमिक चाइना की लाब से शुरू हुआ था बात चीच चल रही है इस पर confirm नहीं हुआ तो खेर basically पीटा हर तरफ से कह रहा है कि यह unhealthy है पहली बात तो unethical है गलत है cruel है फिर कल को बिमारिया भी फैल सकती है अगर आप जानवरों को एजगा रखते हो तो यह इनका यहाँ पे तरक है यह सब कहा कर यह लोग कह रहे है कि cow's milk अभी जो consumption है जो इसकी यह करनी चाहिए कम मगर अमोल काफियत तक अपनी जगा खड़ा है यह कह रहे ह है कि dairy milk अभी भी important है economy के लिए किसानों के लिए और lower middle class के लिए क्योंकि अगर आप अगर completely shift कर दोगे vegan milk की तरफ तो एक आम आदमी है जिसकी salary 30-40,000 हजार है वो चाहिनी भी पाएगा उसकी diet में से आप चाहे एक glass दूद, खीर जो यह सब products है यह all together आप eliminate कर दोगे तो यह बहुत ही ज़ारा मैं काऊंगा complex एक debate है, मैं जानना चाहूंगा यहाँ पे आपका opinion, आप यहाँ पे किसकी तरफ है, क्या यहाँ पे आप support करते हैं vegan milk को, या फिर आप यहाँ पे support करते हैं dairy industry को, लिखेगा comment section में, I am sure all of us would like to know your opinion, और finally मैं यह भी add कर दूँ कि आप किसी भ bank railways, unacademy के course available है, यह price pay मत कर देना, यह है original price, use करो यहाँ पर code PD10 और यह होगा आपका discounted price, so use the code PD10 and save money, इस note के साथ यह है video कांथ, thank you for listening and as always, God bless you all.